आप लोगों के साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ चना दाल और पालक के साथ की एक पकौड़ी। और ये पकौड़ी की रेसिपी बनानी तो बहुत ही आसान है, पर पहले इसकी आवाज़ सुनिए कितनी करारी बनी है। कुछ इसी तरह की करारी ये रेसिपी बनेगी अगर आप इसे फटाफट सिर्फ कुछ ही स्टेप्स पूरा करने के बाद बना लेंगे। तो ये चना दाल और पालक की जो पकौड़ी है वो बहुत कम आप लोगों ने देखी होगी कुछ इस तरह की वीडियोज़, पर आज मैं बनाने जा रही हूँ और इसको मैं सर्व कर रही हूँ टमाटर सॉस और आंवले की चटनी के साथ, जैसे कि आप देख सकते हैं कि सामने में है। और आंवले की चटनी के साथ इसको सर्व करने का मज़ा बहुत ही आया, क्योंकि उसमें थोड़ा सा खट्टापन होता है और सॉस थोड़ी सी मीठी वाली है, तो उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा गया। लेकिन चना दाल और जो पालक की ये पकौड़ी है ना, वो बहुत ही यूनिक रेसिपी है। आप प्लीज़ अब अपने घर में इसको ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद अच्छा लगे तो मेरे चैनल पे कमेंट कर दीजिए, या अभी आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप एक कमेंट या लाइक ज़रूर करके जाएं। और चलिए चलते हैं, बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है चना दाल, और चना दाल आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का होता है, पीला ही होता है पर थोड़ी अरहर या तुअर की दाल जैसे आप कहते हैं वो नहीं है। इसको मैंने दो तीन घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और ये थोड़ा बहुत सॉफ्ट हो गया है। और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करना है तो आप थोड़ी ज़्यादा देर के लिए इसको पानी में रख दें, या फिर इतना भी काफ़ी है, जैसे ही दब जाए तो समझ लीजिए हो चुका है। बस उसके बाद हमें इसको पीसना है, तो उसके लिए मैं इस ग्राइंडर में डाल रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा पानी भी हम डालेंगे जिससे कि उसको पीसने में हमें थोड़ी प्रॉब्लम ना हो, कुछ भी कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। और बस इसको पीस लेंगे, दरदरा ही पीसेंगे, थोड़ा बहुत मतलब जैसे मिक्सी को हल्का सा चला के बंद कर देंगे। थोड़ा सा दाल नीचे रह गया था तो उसमें फिर से पानी डाल के और इसे दोबारा से चलाएंगे, तो कुछ इस तरीके का इसका पेस्ट तैयार हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो इसे अब हमने एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है और देखिए कुछ इस तरीके का ये पिस गया है। थोड़ा सा खुरदरा ही है, बहुत ज़्यादा मोट पतला नहीं है। इसमें मैंने अदरक और हरी मिर्च को कूट के डाला है, नमक स्वादानुसार डाला है, थोड़ी सी ऊपर से लाल मिर्च भी पाउडर डाला, हल्दी डाली और थोड़ा सा धनिया का पाउडर डाला। साथ में जीरा पाउडर या गरम मसाला कुछ भी डाल सकते हैं, साबुत जीरा और प्याज काट के डाला। साथ में मैंने कुछ पालक के पत्ते काट के रखे हैं, ये वन बाउल है, छोटा सा बाउल है, आ, क्योंकि चना दाल भी हमने कम ही यूज़ किया है, आधी कटोरी के तकरीबन था वो। तो कुछ इसी तरीके से पालक भी इसमें बस उसका स्वाद आना चाहिए, बहुत ज़्यादा पालक डालना है तो फिर चना दाल की मात्रा आपको बढ़ानी पड़ेगी।
और बस इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें कोई भी पानी वानी का नहीं डालना। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हींग, जो कि पाचन के लिए बढ़िया रहता है। आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, पर चाट मसाला नहीं डालना चाहे तो हल्का सा नींबू भी डाल सकते हैं। और मैंने ऐसा कुछ भी नहीं डाला, बस ये सब कुछ मिक्स कर दिया हाथ से। और इतनी छोटे छोटे पकौड़े हमें बनाने हैं। तो चलिए अब चलते हैं। और गैस पे मैंने पहले से ही कढ़ाई गरम करके उसमें ऑयल भी डाल दिया हुआ था, तो ये भी गरम हो चुका है। बस अब छोटे-छोटे पकौड़े की शेप देके उसको आपको डालते जाना है। और आंच को धीमी कर लें, क्योंकि बहुत तेज़ आंच पे अगर आप डालेंगे तो पकौड़ा बहुत जल्दी जल जाएगा। थोड़ा धीमी आंच रखें, मतलब मीडियम टू स्लो रख लें। और फिर पकौड़ा जब सब कुछ डल जाएगा, जितना इसमें आ सकता है, जितना हमने ऑयल डाला है, और ऑयल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, मैं हर वीडियो में बोलती हूँ। आप चाहे तो सरसों तेल में बना सकते हैं या कोई भी रिफाइंड ऑयल में बना सकते हैं, या जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हो उसमें बना सकते हैं। और देखिए कुछ इस तरीके का जैसे ही सुनहरा मतलब गोल्डन जैसा लगे तो उसको हमें पलट देना है एक बार। और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनने में, क्योंकि जो चना दाल का जो अपना एक बेस होता है वो काफ़ी करारापन का होता है। उसकी कोई भी चीज़ आप बनाते हैं तो काफ़ी करारी करारी बनती है। ये हो चुका है और मैंने इसे निकाल लिया है। तो देखिए कुछ इस तरीके का कलर आया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और बाकी तेल में जो बाकी बचे हुए मिश्रण है उसको भी मैं डाल दूँगी। तो आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा मिश्रण नहीं था, दो बार में मेरा हो गया। तो अगर आप और भी बनाना चाहते हैं ज़्यादा मेंबर्स के लिए तो और भी ज़्यादा आप बना सकते हैं। थोड़ी सी चना दाल और पालक की मात्रा आप बढ़ा लें। ये चना दाल और पालक का जो पकौड़ा होता है काफ़ी टेस्टी होता है, ज़रूर बनाएं। और घर में रहें, स्वस्थ रहें, बाहर कम जाएं जब तक ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है सब कुछ। धन्यवाद।